So ladies and gentleman, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर माइनक्राफ्ट के न्यू एंड न्यू वर्ल्ड में। जी हाँ, एक और नई और धमाकेदार ट्रिक में। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। आज मैं आपको pocket edition and Java edition की सबसे बेस्ट एंड सबसे ज़्यादा डेंजर सीड बताऊंगा। जी हाँ, सबसे ज़्यादा डेंजर एंड सबसे ज़्यादा जो है खतरनाक सीड के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अगर आप लोग भी माइनक्राफ्ट खेलते हैं और आप भी माइनक्राफ्ट में सबसे ज़्यादा डेंजर वर्ल्ड ज्वाइन करना चाहते हो तो आप लोगों को बस हमारी ये वीडियो फॉलो करनी है और आप भी माइनक्राफ्ट के इस डेंजर वर्ल्ड को ज्वाइन कर सकते हो विदाउट मोड एंड विदाउट जो है विदाउट मोड। जी हाँ, इसके लिए आपको कोई भी मोड डाउनलोड नहीं करना है। तो दोस्तों चलिए आज की ये धमाकेदार वीडियो मैं शुरू करता हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। आज की ये वीडियो हम शुरू करते हैं। उससे पहले ये जो सीड है ये आपके pocket edition and Java edition दोनों पे काम करती है। जी हाँ, आप इसे जावा में भी यूज़ कर सकते हो और पॉकेट एडिशन में ये वर्क करती है। साथ ही जो है ये सीड आपको इसके सीड के में एक न्यू वर्ल्ड जनरेट करना है और इस सीड के अंदर आपको एक मॉन्स्टर मिलता है और इसके अंदर आपको एंटिटी, जी हाँ, बहुत सारे जो है मिस्टीरियस वर्ल्ड आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है एक शीप है अंदर, लेकिन वो मुझे साफ दिखाई नहीं दे रही है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस न्यू वर्ल्ड को ज्वाइन करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक न्यू वर्ल्ड जनरेट करना है। तो इसके लिए आपको एक नया वर्ल्ड का नाम देना है। सर्वाइवल मोड आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आपको अपनी सीड डालनी है। तो आपको ये मिस्टीरियस सीड डालनी होगी। तो इसके लिए आप हम सबसे पहले सीड डालते हैं। तो यहाँ पे आपको सीड ज्वाइन करनी है two one four eight three seven four six nine one three four five eight six two seven three one nine four two six. आपको ये वाली सीड डालनी है। उसके बाद आप अपने हिसाब से कोऑर्डिनेट सेटिंग एंड ग्राफिक्स आप ऑन कर सकते हो और अपने वर्ल्ड को जनरेट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं कुछ देर वेट करूँगा ताकि मेरा वर्ल्ड जनरेट कंप्लीट हो जाए। तो यहाँ पे हमारा स्पॉन पॉइंट कुछ आइस बायोम के अंदर है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो ट्री हमें दिख रहे हैं वहाँ से मैं ट्री वुड कलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मुझे स्टोन भी दिख रहा है, तो मैं स्टोन के टूल बनाकर आपसे मिलता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ से अपने लिए टूल कंप्लीट करता हूँ, उसके बाद आपसे मिलता हूँ।
तो मैंने यहाँ से ढेर सारा स्टोन कलेक्ट कर लिया है। स्टोन कलेक्ट होने के बाद मैं अपनी जर्नी जो है शुरू करता हूँ। तो यहाँ से मैं सबसे पहले अपने लिए एक एक्स बना लूँगा और साथ ही मैं एक पिकैक्स भी बना लूँगा। अब मैं यहाँ से अपने जो टूल है यानी कि अपनी क्राफ्टिंग टेबल कलेक्ट कर लेता हूँ। क्राफ्टिंग टेबल कलेक्ट होने के बाद अपनी जर्नी शुरू करता हूँ। तो मैं प्लस की तरफ जाऊँगा, यानी कि मैं, मैं जो है इस तरफ जाने वाला हूँ ताकि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा फूड भी मिल सकेगा। तो चलिए दोस्तों आगे की जर्नी शुरू करते हैं और उसके बाद अगर मुझे कोई मिस्टीरियस डार्कनेस या फिर कोई विलेज मिलता है तो मैं आगे आपको बताऊंगा। चलिए दोस्तों आज की जर्नी हम कंप्लीट करके आपसे मिलते हैं। तो दोस्तों मैं ऑलमोस्ट 2500 ब्लॉक आगे आ चुका हूं, लेकिन मुझे इस समय ओशन में हूं और अभी तक मुझे कोई भी विलेज या फिर कोई भी ग्लिच नहीं मिला है। तो मैं अपनी आगे की जर्नी कंप्लीट करता हूं, उसके बाद आपसे मिलता हूं। तो दोस्तों मैं डेजर्ट बायोम में पहुंच चुका हूं, लेकिन अभी तक मुझे सीड के अंदर कोई भी एंटिटी नहीं मिला है। मैं ऑलमोस्ट 5000 ब्लॉक आ चुका हूं और यहाँ पे मुझे लगता है हमारा सबसे पहला रूइन पोर्टल मुझे दिखाई दिया है। तो मैं देखता हूँ यहाँ पे अगर मुझे कोई चेस्ट मिलती है तो हम उस चेस्ट को लूटते हैं। उसके बाद मैं अपनी आगे की जर्नी कंप्लीट करूँगा। तो यहाँ पे मुझे केवल और केवल रेत दिखाई दे रही है। लगता है यहाँ पे कोई चेस्ट हमें शायद ही मिलेगी। ओके, यहाँ पे एक चेस्ट पड़ी हुई है, ये रही चेस्ट। ओके, चेस्ट के अंदर ज़्यादा कुछ खास तो नहीं है। तो चलिए दोस्तों आगे की जर्नी कंप्लीट करते हैं और उसके बाद आपसे मिलते हूँ। तो दोस्तों मैंने ऑलमोस्ट यहाँ पे 10,000 ब्लॉक कंप्लीट कर लिए, लेकिन अभी तक मुझे सीड के अंदर कोई भी एंटिटी नहीं मिला है। तो हो सकता है कि हमारे माइनक्राफ्ट के लेटेस्ट अपडेट में अब ये सीड वर्क नहीं करती है। अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हो तो माइनक्राफ्ट के ओल्ड वर्जन में ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।